नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel team vacancy Guru पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से बिहार स्वास्थ्य विभाग के कुछ जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण सूचनाएं जारी किए गए हैं, जो कि इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, BNRC से भी कुछ यहाँ पर सूचनाएं जारी किए गए हैं, साथ ही में BTSC और बिहार स्वास्थ्य विभाग से। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। जो भी हमारी Anm बहनें, GNM बहनें जो भी हैं, Lt, dresser, JE सभी के यहाँ पर जानकारियाँ आप सभी को बताई जाएगी, तो चैनल के लास्ट तक बने रहेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं आप सभी के लिए। सबसे पहले तो आप सभी के लिए और डिटेल्स में जानकारी आप सभी को बताते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग सबसे पहले न्यूज़ पर चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको जानकारी दे देना चाहता हूँ, आज से कुछ दिन पहले यहाँ पर सूचना जारी किया गया था कि जो कि लगभग यहाँ पर चौबीस दो दो हज़ार तेईस से दो तीन दो हज़ार तेईस में एग्जाम निर्धारित किए गए हैं। और आज के डेट में दोस्तों यहाँ पर आप सभी के लिए BNRC के ही माध्यम से आप सभी को एक नई सूचना देखने को मिलने वाला है, जहाँ पर कि एग्जामिनेशन का आप कह सकते हो एक तरह से टाइम रूटीन यहाँ पर बताया गया है, जहाँ पर कि आप लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हो, जहाँ पर कि CHN के लिए यानी कि community health nursing, health promoter और सभी हेल्थ जो कि प्राइमरी हेल्थ केयर के लिए और Anm और GNM के लिए। जी हाँ दोस्तों, Anm और GNM के लिए यहाँ पर जो भी डेटे हैं वो जारी किया गया। ज़्यादातर यहाँ पर Anm का ही, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर लगभग सभी का Anm का ही होने वाला है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का, जहाँ पर कि आपको पूरे अपडेट्स देखने को मिल रहे हैं। अब इनमें से काफ़ी सारे लोग पूछ रहे होंगे सर ये ऑफिशियली सही है या गलत है। तो देखिए सबसे पहले बता देना चाहता हूँ, BNRC के ऑफिशियली वेबसाइट पर आपको कोई भी ऐसा नोटिस देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर मैंने BNRC से बहुत कांटेक्ट करने की कोशिश किया, यहाँ तक मैंने उनके टेक्निकल नंबर उन पर भी कॉल किया, पर उनके द्वारा बताया गया कि हमें ये सभी चीज़ की कोई भी जानकारी नहीं है। और यहाँ पर जिनका कॉन्टैक्ट नंबर है BNRC का वो डायरेक्टली बताता है कि गलत नंबर है। तो अगर यहाँ पर ये नोटिस आप सभी को ऑफिशियली यहाँ पर जीमेल आईडी या फिर आपके BNRC आपको कांटेक्ट करके यहाँ पर ये सभी जानकारियाँ दे रहा है, तो ये नोटिस 110% सही है। और ज़्यादातर उम्मीद यही है कि यहाँ पर ये वैकेंसी और ये नोटिस है जो कि सही है। अगर आपको जो भी नीचे लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर कमेंट कर दीजिएगा। आप सभी के लिए जो भी स्टूडेंट्स है वो रिप्लाई आप लोग का देखने जरूर जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जानकारी बताने वाला हूँ, ये आज के डेट के ही जो कि जागरण के अखबार में यहाँ पर अपडेट दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको शॉर्टली यहाँ पर जानकारियाँ दे देना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, आप सभी के लिए अस्पतालों में नए ड्रेसेस का यहाँ पर प्रतिबंध किया गया, क्योंकि देखिए कई सारे ऐसे स्टूडेंट, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर कई सारे ऐसे कर्मचारियाँ होते हैं जो कि अपने सही वेश में नहीं आते। मतलब कि आप कह सकते हो जो कि डॉक्टर हैं वो भी सिविल ड्रेस में हैं, नर्सेज हैं जिनको कि उजला सूट या फिर कमीज़ यहाँ पर पहनना होता है वो भी अपना अलग ड्रेस में है। इसके कारण से जो कि स्वास्थ्य विभाग है वो ठीक प्रचलित नहीं पता चलता, जिससे कि मरीजों को खासतौर पर बड़ी सारी दिक्कतें होती है। कई सारे मरीज है जो कि नर्स को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि ये डॉक्टर हैं, इसको लेकर के भी बहुत सारे कन्फ्यूजन हो जाते हैं। तो इसी के लिए यहाँ पर एक बड़ा अपडेट जो कि यहाँ पर बिहार स्वास्थ्य विभाग द्वारा लिया गया है कि हर सभी को यहाँ पर अब जो कि अस्पतालों में जो भी आप कह सकते हो साफ सफाई से लेकर के कर्मचारियों के लिए सभी के लिए यहाँ पर ड्रेस यहाँ पर आपका जो कि नेसेसरी रहेगा। अस्पतालों में देख सकते हो लिखा गया कि अस्पतालों में मरीज अब पहनेंगे जीविका समूह के बनाए गए ड्रेस। और यहाँ पर सिर्फ मरीज ही नहीं, यहाँ पर स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए भी एक नया अपडेट आया जो कि मैंने आपको सुबह के वीडियो के माध्यम से अपडेट दिया है।
साथ ही में दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ा अपडेट आप सभी के लिए आ रहा है BTSC से। जी हाँ दोस्तों, BTSC से आ, बहुत सारे लोगों द्वारा यहाँ पर कहा जा रहा है कि सर क्या बहाली रद्द हो चुकी है और कौन सी बहाली रद्द हुई है, सबसे पहला बात यहाँ पर है, और क्या बहाली रद्द हो गई है, अब आगे का क्या प्रक्रिया रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ, BTSC में कोई भी Anm या फिर जो भी आप कह सकते हो वो सभी की बहाली रद्द नहीं हुई है। यहाँ पर एक तरह से बोल सकते हो कि जेई जूनियर इंजीनियर के लिए जो भी बहाली यहाँ पर निकाली गई थी परमानेंट भर्ती जो कि BTSC के माध्यम से, वो बहाली आज कोर्ट ने यहाँ पर एक तरह से बोल सकते हो कि रद्द कर दिया गया। अब रद्द करने के बाद यहाँ पर क्या आगे की जानकारी बताया गया है उनके द्वारा, तो देखिए एक तरीके से आप बोल सकते हो कि रद्द तो किया गया है, पर यहाँ पर एक अच्छा निर्णय ये लिया गया है कोर्ट के हिसाब से कि ये बहाली रद्द किया जाता है, पर चार महीने या फिर छः महीने का समय दिया गया है कोर्ट के द्वारा और बोला गया कि इस भर्ती का नया विज्ञापन जारी कीजिए और जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सकता है, छः महीने या फिर चार महीने के अंतराल में ही आप इस भर्ती को पूर्ण रूप से कंप्लीट कीजिए। तो देखिए सबसे पहले तो आपके लिए बैड न्यूज़ तो ज़रूर है कि भर्ती रद्द हुई है, लेकिन आपका एक प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पर कोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया है कि ये भर्ती आपको छः महीने या फिर चार महीने के अंतराल में ही कंप्लीट कराना है। तो ये निश्चित रहिएगा, उतना भी आपको अब घबराने की चिंता नहीं होना चाहिए दोस्तों। अब आप लोग को शुरू से सभी प्रक्रियाओं में भाग लेना होगा दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर कार्य होंगे। और ये सूचना अभी के लेटेस्ट के अनुसार है, यहाँ पर हो सकता है कि आगे आने वाले समय में कुछ अपडेट आए तो वो अलग बात है। अभी officially B N R C sorry friends B T S C से कोई भी इसके बारे में सूचना अभी तत्काल जारी नहीं किया गया है। और यहाँ पर मैं आपको जानकारी दे देना चाहता हूँ, आज के ही डेट में यहाँ पर आप सभी देख सकते हो गुरुवार का हिंदुस्तान के अखबार यहाँ पर अपडेट दिया गया है, जहाँ पर कि स्वास्थ्य विभाग में नई भर्तियों के भी बारे में अपडेट दिया गया। सबसे पहले सभी सदर अस्पतालों में आठ मानकों के केस जो कि कसे जाएंगे, मतलब कि यहाँ पर आठ महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर रखे गए हैं जिस पर कि कार्य किए जाएंगे। अब आठ महत्वपूर्ण का पॉइंट क्या है ये तो आप लोग को यहाँ पर वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा। देखिए मैं यहाँ पर मेनली यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर अपडेट दिया गया है कि जल्द ही अस्पतालों में, जी हाँ दोस्तों, अस्पतालों में जो भी चीज़ों की कमी है, चाहे और वो खासतौर पर चाहे डॉक्टरी की हो, चाहे वो यहाँ पर टेक्नीशियन की हो, चाहे वो ड्रेसर की हो, तमाम स्वास्थ्य कर्मचारियों को यहाँ पर वैकेंसी जो भी खाली है वो सबसे पहले कार्यरत किया जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि मिशन 60 के तहत जो भी यहाँ पर नए कार्य हैं उन सभी को भी कार्य किए जाएंगे। देखिए यहाँ पर बताया गया आप लोगों के लिए जानकारी दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना, साथ ही में इसकी यहाँ पर रिपोर्ट भी बनाए जाएंगे, यहाँ पर आप लोग पूरा देख सकते हो। चूंकि हालांकि मिशन 60 के तहत सदर जो कि सदर अस्पताल में यहाँ पर कई काम कराए गए हैं, सभी सदर अस्पतालों में विशेष चिकित्सक की तैनाती की गई है, चिकित्सक सेवाओं एवं बेहतर करने के लिए मिशन क्वालिटी के तहत यहाँ पर काम हो रहा है। और साथ ही में इसी क्रम में तय हुआ है कि सदर अस्पतालों में इस तरह से विकसित कर लिया जाएगा कि मरीजों को बेहतर उपचार और के साथ ही इन अस्पतालों में कई सारी सुविधाएं मिल पाएंगे दोस्तों। तो यही आज के कुछ बड़े अपडेट से आप सभी के लिए। अगर आपको जानकारी पसंद आई और तमाम लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर लगातार इसी प्रकार की जानकारियां और डेली के डेली आपको बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC के रिगार्डिंग में जो भी जानकारियां आती है, चाहे वो BTSC से हो, चाहे वो BNRC से हो, चाहे यहाँ पर जो कि आपका स्वास्थ्य विभाग से हो, कोई भी मेडिकल क्षेत्र से यहाँ पर जानकारी आता है तो आपको हमारे चैनल पर बेसिकली मिल जाएगा। तो मिलते हैं कोई में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching my video. मिलते हैं, धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।